Hello friends, welcome to my YouTube channel Nkk Official three में। तो दोस्तों, इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स का काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई पैंतीस क्वेश्चन करेंगे। इसमें से आपके बोर्ड एग्जाम में पाँच से सात क्वेश्चन फिक्स है आपके बोर्ड एग्जाम में आने की बहुत ही ज़्यादा संभावना है। तो प्लीज़ आज की इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और साथ ही साथ सारे क्वेश्चन को याद करते जाना है, ठीक है। इस वीडियो को अंत तक देखना है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो स्टूडेंट इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या है पहला क्वेश्चन, आवेश के पृष्ठ घनत्व का मात्रक होता है। आवेश के पृष्ठ घनत्व का मात्रक क्या होता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। कूलाम प्रति metre square, option number A, coulomb प्रति मीटर स्क्वायर, ठीक है, कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला है, किसी गोलीय पृष्ठ के अंदर यदि प्लस क्यू आवेश रख दिया जाए तो संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाला विद्युत फ्लक्स कितना होगा? काफी इंपॉर्टेंट है, गॉस का प्रमेय है, याद रखिएगा। Q upon epsilon naught, option number B, Q upon epsilon naught, याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है, देखिए प्लस दस माइक्रोकुलम एवं माइनस दस माइक्रोकुलम के दो बिंदु आवेश वायु में परस्पर 40 सेंटीमीटर की दूरी पर रख, रखें, निकाय की स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? माइनस, यहाँ पर माइनस लगा दीजिएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस दो दशमलव दो पाँच जूल हो जाएगा निकाय की स्थितिज ऊर्जा, इस जगह माइनस लगा दीजिएगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला है, विद्युत द्विध्रुव के निरक्षीय स्थिति में विद्युत विभव का व्यंजक होता है। निरक्षीय स्थिति पूछे तो याद रखिएगा शून्य, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जीरो। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, यदि 100 वोल्ट तक, यदि 100 वोल्ट तक आवेशित करने पर एक संधारित्र की संचित ऊर्जा एक जूल हो तो संधारित्र की धारिता क्या हो जाएगी? तो दो गुने दस की घात माइनस चार farad, option number B right answer हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, स्थिर विभवांतर पर किसी विद्युत परिपथ का प्रतिरोध आधा कर दिया जाता है, उत्पन्न ऊष्मा का मान होता है। तो याद रखिएगा उत्पन्न ऊष्मा का मान आपका दुगुना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी दुगुना। अगला है, 60 वाट तथा 40 वाट के दो बल्ब यदि श्रेणी क्रम में जोड़े जाएं तो उनकी सम, सम्मिलित शक्ति होगी। तो याद रखिए, देखिए कह रहा है श्रेणी क्रम में, यानी बट्टे के रूप में जोड़ दीजिए, वन अपॉन वन अपॉन सी बराबर हो जाएगा वन अपॉन साठ प्लस वन अपॉन चालीस, एलसीएम ले लीजिए, सॉल्व करने पर आपको 24 वाट आ जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। विद्युत परिपथ की शक्ति होती है, विद्युत परिपथ की शक्ति होती है वी स्क्वायर बट्टे आर, ऑप्शन नंबर सी।
वी स्क्वायर बट्टे आर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। अगला है आदर्श एमीटर का प्रतिरोध होता है, आदर्श लगा हुआ है, याद रखिएगा आदर्श एमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला है एक तार में एक एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है, यदि इलेक्ट्रॉन का आवेश एक दशमलव छः गुने ten to the power minus nineteen coulomb हो तो प्रति सेकेंड यानी एक सेकेंड तार में प्रवाहित इलेक्ट्रॉन की संख्या छः दशमलव दो पाँच गुने दस की घात अठारह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा। अगला है चुंबकीय क्षेत्र बी वेक्टर में अवस्थित एम वेक्टर चुंबकीय आघूर्ण वाले धारा पास द्वारा अनुभूत बल आघूर्ण यानी टॉर्क का मान होता है, तो टॉर्क बराबर M vector cross B vector, option number आपका ए हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और आपका ये बोर्ड एग्जाम में इससे पाँच से सात प्रश्न आने की बहुत ही बहुत ही ज़्यादा संभावना है, ठीक है। तो इस, इस वीडियो में जितना भी क्वेश्चन बता रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, ठीक है। अनुचुंबकीय पदार्थ की प्रवृत्ति है, अनुचुंबकीय पदार्थ की प्रवृत्ति, अ, स्थिर होती है, ऑप्शन नंबर ए। अगला है डायनेमो के कार्य का सिद्धांत आधारित है, तो यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर है, ऑप्शन नंबर बी विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर। अगला है यदि किसी ऊंचाई ट्रांसफार्मर के प्राथमिक एवं द्वितीयक में क्रमशः एन वन और एन टू लपेटे हो तो N two greater than N one, option number B right answer हो जाएगा। अगला है एल आर परिपथ का शक्ति गुणांक, देखिए शक्ति गुणांक पूछ रहा है तो याद रखिएगा एल आर परिपथ का शक्ति गुणांक आर बट्टे root under R square plus omega square L square, option number B हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए ये सारे, ये सारे क्वेश्चन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट बनता है, ठीक है, तो याद करना मत भूलिएगा। प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में यदि धारा आई एवं वोल्टेज के बीच कलांतर फाई हो तो धारा का वाटहीन घटक, वाटहीन घटक आई साइन थीटा हो जाएगा, option number B I sine theta. अगला क्वेश्चन है प्रत्यावर्ती धारा के वर्ग, वर्गमूल माध्य मान और शिखर मान का अनुपात वन अपॉन रूट टू हो जाएगा, option number B one upon root two. अगला क्वेश्चन है पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र बी एच में यदि किसी चुंबकीय सुई के दोलन की आवृत्ति एन हो तो क्या हो जाएगा, तो एन स्क्वायर समानुपाती बी एच हो जाएगा, option number B right answer हो जाएगा, ठीक है। अगला है पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुव पर नमन कोण का मान होता है, चुंबकीय ध्रुव पर नमन कोण का मान 90 डिग्री होता है और विषुवत रेखा पर 0 डिग्री, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला है विद्युत चुंबकीय तरंग की संचरण की दिशा क्या होती है, तो E vector cross C B vector के समांतर होती है, याद रखिएगा। विद्युत, विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा E vector cross B vector के समांतर, ऑप्शन नंबर डी। अगला है एक उत्तल लेंस जिसे एन बराबर वन पॉइंट पाँच को पानी यानी एन बराबर एक पॉइंट तीन तीन है में डुबाया जाता है तब यह व्यवहार करने लगता है, तो यह उत्तल लेंस की तरह ही व्यवहार करने लगता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला है निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, तो सबसे अधिक हीरा का होता है, ऑप्शन नंबर डी हीरा, ऑप्शन नंबर डी। अगला है दो लेंस दो लेंस जिनकी क्षमता माइनस पंद्रह डायोप्टर तथा प्लस पाँच डायोप्टर है को संपर्कित संपर्कित संयुक्त करने पर समायोजन की फोकस दूरी तो दो माइनस दस सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी माइनस दस सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सामान्य समायोजन के लिए खगोलीय दूरदर्शक की आवर्धन क्षमता होती है माइनस एफ ओ बट्टे F E, option number A. अगला है, बेलनाकार लेंस का व्यवहार किया जाता है आंख के उस दोष को दूर करने के लिए जिसे कहा जाता है astigmatism, option number C astigmatism, option number C. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन है प्रकाश के रंग का कारण क्या है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वीवीआई। प्रकाश के रंग का कारण इसकी आवृत्ति है, ऑप्शन नंबर ए इसकी आवृत्ति। अगला है एन अपवर्तनांक तथा ए प्रिज्म कोण वाले पतले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण होता है, तो याद रखिएगा N minus one into A, option number B. काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस अध्याय में जितना भी क्वेश्चन बता रहे हैं काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इस अध्याय में जितना भी क्वेश्चन बताएं यानी इस इस वीडियो में जितना क्वेश्चन बता रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग इस क्वेश्चन को रट लीजिएगा, ठीक है। देखिएगा आपके बोर्ड एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन है जो टक कर देगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है किसी बिंदु पर स्रोत से परिमित दूरी पर तरंगाग्र होता है तो गोलाकार होता है, ऑप्शन नंबर एक गोलाकार। अगला है, अगला क्वेश्चन है सूर्य के प्रकाश का स्पेक्ट्रम होता है तो यह सतत होता है, ऑप्शन नंबर ए सतत। अगला क्वेश्चन है लैम्डा तरंगदैर्ध्य वाले फोटोन की ऊर्जा होती है तो H C upon lambda, option number B H C upon lambda. इस वीडियो लैम्डा इस वीडियो में जितना भी क्वेश्चन बता रहे हैं प्लीज आप रट लीजिएगा, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितने समय में किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की राशि अपने प्रारंभिक परिणाम की आधी हो जाती है उसे अर्ध आयु कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी अर्ध आयु। अगला क्वेश्चन है ताप बढ़ने से अर्धचालक का विशिष्ट प्रतिरोध क्या हो जाता है आपका घट जाता है, ऑप्शन नंबर बी घटता है। अगला है नेंड गेट का बुलियन व्यंजक, एंड वाला याद रखिए नेंड वाला भी हो जाएगा। नेंड गेट का पूछ रहा है एंड वाला क्या होता है, ए डॉट बी बराबर क्या हो जाएगा वाह, ये एंड गेट का है। नेंड वाला में यहाँ पर लगा दीजिए रेकरिंग यानी बार ए डॉट बी रेकरिंग बराबर वाई, ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नंबर आपका डी मिल रहा है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आयाम अधिमिश्रण में अधिमिश्रित सूचकांक होता है तो जीरो से एक के बीच होता है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा जीरो से एक के बीच। चलिए अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के किसी स्थान पर एक टीवी प्रसारण टावर की ऊंचाई 245 मीटर है, जितनी अधिकतम दूरी तक इस टावर का प्रसारण पहुंचेगा वह होगा छप्पन किलोमीटर होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। आपको इस इसी तरह का वीडियो इस चैनल पर मिलता रहेगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपके साथ नए वीडियो के साथ।